ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। कुछ अहम खबरों की तरफ एक नज़र। कुछ दिन की राहत के बाद आज पॉजिटिव मरीजों में अचानक उछाल, सिर्फ एक ही दिन में ग्यारह मुतासिर मरीजों से इंतजामिया के होश उड़ गए। जुमेरात को एक लड़की में पॉजिटिव पाया गया तो उसी दिन दो नेगेटिव अफरादों को भी डिस्चार्ज किया गया था। दरअसल सभी तरफ एक तरह इत्मीनान की सांस ली जा रही थी, पर आज सुबह के हेल्थ बुलेटिन में ग्यारह पॉजिटिव मरीज एक ही दिन में पाए जाने से बेलगाम जिला को जोर का झटका लगा। एक तरफ लॉकडाउन को ख़त्म करने की कोशिश हुकूमत की जानिब से जारी है तो दूसरी तरफ पॉजिटिव मरीजों में इजाफा फिक्र का बास बनता जा रहा है। तकरीबन क्वारंटाइन लोगों को डिस्चार्ज किया गया है, तकरीबन टेस्ट नेगेटिव भी पाए जा रहे हैं, पर अचानक ग्यारह पॉजिटिव से सिर्फ एक ही दिन में रियासत में 45 का इजाफा हुआ है। बेलगाम जिले की कुल तादाद पचासी हो गई है। हासिल इत्तला के मुताबिक सिर्फ कल शाम से आज सुबह तक रियासत में 45 मरीजों को पाया गया, जिसमें हिरेबागेवाड़ी से ग्यारह और भटकल से बारह, दीगर मरीजों में दावणगेरे चौदह, बेंगलोर सात, बेल्लारी एक है। बेलगाम जिले में बढ़ते पॉजिटिव मरीजों के मद्देनजर जिला इंतजामिया मेडिकल महकमा सही इकदाम उठा रहे हैं। जिला के हॉटस्पॉट बने हिरेबागेवाड़ी, कुर्ची, रायबाग पर मजीद सख्ती के साथ पाबंदियां आयद करने के फैसले किए गए। अब पूरी रियासत में सात सौ पचास पॉजिटिव मरीजों की कुल तादाद हुई। पैदल घर की तरफ निकला और रास्ते में ही मौत ने दबोच लिया। इस लॉकडाउन ने क्या क्या नहीं दिखाया। जिंदगी की ऐसी बेबस तस्वीर शायद कभी किसी ने नहीं देखी होगी। पूरे मुल्क में सैकड़ों मजदूर पैदल चल चल कर मर गए। दरअसल यह सफर जिंदा रहने के लिए उन्होंने किया था, पर मौत ने जिंदगी का सफर मुकम्मल करने नहीं दिया। बेलगाम खानापुर से इसी तरह झारखंड का बाबूलाल सिंह, जिसकी उम्र पैंतालीस है, खानापुर से झारखंड की ओर चलते चलते निकला। चिक्कोड़ी के करीब पहुंचा तो मौत ने इसे इसी जगह पर दबोच लिया। झारखंड से एक काफिला जो सड़क मरम्मत के लिए आया था और लॉकडाउन ने इन्हें यही रोक दिया, पर हुकूमत की जानिब से वापस भेजने के सिर्फ वादे होते रहे। पर कुछ लोगों ने जिनके पास पैसे थे, पैसे वाले थे, वो अपने गांव अपने घर वालों के पास पहुंच गए, पर बाबूलाल सिंह जैसे हजारों मजदूर सड़कों पर पैदल चल चल कर मर गए। क्या वाकई इन कहानियों से, इन वारदातों से, इन दर्दनाक किस्सों से क्या इख्तदार पर बैठे हुक्मरानों को कभी तरस भी तो आता है? कितना बड़ा फ़र्क है अमीर और गरीबों में, जहां दो वक्त की रोटी आज भी मयस्सर नहीं होती, पर करोड़ों की शराब में धुत होने वाले भी इसी देश में रहते हैं, इनकी भी कमी नहीं। शराब तो दूर, पानी भी ठीक से इन लोगों को मयस्सर नहीं होता। काश हमारे हुक्मरानों को हिंदू मुस्लिम से फुर्सत मिले ताकि इन गरीबों की सिसकती जिंदगियों पर भी नज़र डाल सके।
पिछले 40 दिन से बाजार को छूट मिलने से सड़कों पर सवारियों की भीड़ देखने मिल रही है। सुबह सात से शाम सात तक कुछ पाबंदियों के साथ आज़ादी दी गई थी, पर देखा जा रहा है कि बिला वजह घूमने वालों की तादाद ही काफ़ी है। शाम सात बजे के बाद भी एक गाड़ी पर तीन तीन सवारियों को बिठाकर घूमते नौजवानों को देखा जा रहा है। ना सिर्फ बेलगाम बल्कि रियासत और मुल्क की ही मईशत चरमरा गई है। लिहाजा चार तारीख से लॉकडाउन में ढील देने के फैसले के बाद ढील देने का फैसला किया गया और इसमें कौन कौन सी दुकानों को भी खोला जाना चाहिए इसका भी ऐलान किया गया था, पर देखा यह जा रहा है कि सभी दुकानें खुली नजर आ रही हैं। आखिर फैसला कौन ले रहा है समझ में नहीं आ रहा है। रमज़ान के चलते करोड़ों की उलाढाल शहर में होती है, लिहाजा कपड़ा दुकान वालों ने खोलने का मुतालबा पेश किया था तो उन्हें मंजूरी भी दी गई, पर क्या हुकूमत कोरोना महामारी को संजीदगी से ले रहा है या नहीं, नहीं समझ में नहीं आ रहा। आज भी जबकि खतरा टला नहीं है, हर रोज़ पॉजिटिव मामले सामने आते जा रहे हैं, फिर मुकम्मल आज़ादी क्यों दी जा रही है? सबसे पहले शराबियों को आज़ाद कर दिया गया। शराबियों की आज़ादी पर पूछे सवाल पर हुकूमत कहती है अर्थव्यवस्था में सुधार होने के लिए यह फैसला जरूरी है। जब कोरोना इतना बड़ा संकट है तो संजीदगी से गौर क्यों नहीं किया जा रहा? बेलगाम मुस्लिम जमातों ने भी ईद तक लॉकडाउन मुलतवी करने का फैसला मुतालबा किया है। इस बार मुस्लिम समाज ने नए कपड़े जूते न खरीदने का फैसला लिया। इस बार ईद सादगी से होगी, ऐसा भी ऐलान किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी एंटोनियो गुटेरेस ने भारत सहित दुनिया भर में मुसलमानों के खिलाफ जो नफरत की सुनामी आई है, किसी का नाम न लिए बगैर कहा कि नफरत को बंद करने का मशवरा दिया और कहा कि इस नफरत के खात्मे की ज़रूरत है जिसकी कोशिश दुनिया की जानिब से होनी चाहिए। आगे कहा कि कोरोना आलमी वबा नफरत की सुनामी लेकर आई है, किसी धर्म विशेष को निशाना बनाना ठीक नहीं है। सेक्रेटरी एंटोनियो गुटेरेस ने किसी देश का नाम तो नहीं लिया, पर दुनिया भर में सबसे ज़्यादा भारत में ही मुसलमानों को कोरोना के आड़ में निशाना बनाया जा रहा है। गुटेरेस ने कहा कि मखसूस समाज को हेट स्पीच के तहत भी निशाना बनाया जा रहा है। किसी भी मुल्क में इस तरह की वारदातों में इजाफा हो रहा है तो उस मुल्क की हुकूमतों को चाहिए कि सख्त कानूनी कार्रवाई करें, ना कि जुल्म करने वालों का साथ दे। कई जगहों पर सहाफ़ियों को और इंसानी हुकूक तंजीमों को भी निशाना बनाया जा रहा है, जिस पर दुनिया की तवज्जो ज़रूरी है, ऐसा भी कहा। सवाल यह उठता है कि क्या भारत के नफरत के सौदागर अक़वाम मुत्तहिदा का बयान संजीदगी से लेंगे, जो सुबह शाम हिंदू मुस्लिम के सिवाय इन्हें कुछ भी नज़र नहीं आता और हर बात में नफरत का एजेंडा चलाते हैं। यह भी सच्चाई है कि कुछ लोगों का गुजारा ही नफरत पर होता है। कोरोना आलमी वबा के चलते साबिक जज मार्कंडे काटजू ने नया मशवरा देते हुए कहा कि कोरोना महामारी ने दुनिया को घुटनों पर लाया है, लिहाजा वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और भाजपा ऐसे वक्त में अकेले नहीं लड़ सकते। अब चाहिए कि मोदी हुकूमत के साथ तमाम विपक्ष मिलकर एक और सरकार बनाए और इनमें से किसी को नायब वजीर आजम बनाया जाए ताकि हम मुल्क की इस खतरे के वक्त साथ साथ चल सके। इन्होंने यह मशवरा यानी ट्वीट नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी को किया और टैग भी किया कि जस्टिस काटजू कहते हैं कि मोदी प्रधानमंत्री ही रहे पर उप प्रधानमंत्री यानी नायब वजीर आजम के तौर पर किसी विपक्ष के लीडर को बनाया जाए। मौजूदा हालात प्रधानमंत्री अकेले संभाल नहीं पा रहे। ऐसे वक्त में तमाम विपक्ष, इल्मी दानिश्वर, साइंटिस्ट और दीगर सलाहियत रखने वाले लोग एक जगह पर आए और राष्ट्रीय सरकार को बनाए ताकि देश में एकता अखंडता रहेगी। फौरी तौर पर इकदाम उठाया जाए, ऐसा भी इनका कहना है। इन्होंने बतौर मिसाल विंस्टन चर्चिल ने मई 1940 में नाजी जर्मनी के खतरे को जाहिर किया था, तब इसी तरह रूलिंग और अपोजिशन ने मिलकर मुश्किलों से लड़ने के लिए नई हुकूमत का क़याम अमल में लाया था। भारत में भी इसी तरह नई हुकूमत बनाने का मशवरा दिया है ताकि आने वाली मुसीबतें, मुश्किलों से हम सभी मिलकर लड़ सकें। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।